Hello everyone and I welcome you all to my channel exploring Delhi with Aadya. तो आप लोगों की हाई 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 डिमांड पर मैं लेकर आ गई हूँ DARYAGANJ का लेटेस्ट कलेक्शन जो कि ईद स्पेशल रहने वाला है। अभी तो मैं आपको यहाँ का एक ट्रेलर दे रही हूँ कि ईद से पहले अब यहाँ पे क्या-क्या तैयारियाँ शुरू हो गई हैं, क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि आप ईद के दिन ही जाकर सूट खरीदोगे, तैयारियाँ तो आपको पहले से ही शुरू करनी पड़ेंगी। तो यहाँ पे क्या कुछ नया आपको मिल जाएगा और कौन सी शॉप्स हैं जो कि मस्ट विजिट हैं यहाँ पर जब भी आप आओ, वो सब मैंने आगे एक्सप्लेन कर दिया है। इसका पार्ट वन मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ, जिसमें मैंने भर भर के आपको होम डेकोर दिखाया था, वो भी बहुत ही ज़्यादा दाम धड़ाम वाले प्राइजेस में। तो वो अगर आपने नहीं देखा है यार ज़रूर देख लेना। आ, आपको कम से कम नॉलेज होनी चाहिए कि क्या चीज़ कितने की यहाँ मिल रही है और ऑनलाइन में आपको कितना लूटा जाता है। तो पार्ट वन ज़रूर देख लेना। और यहाँ पर पहुँचने के लिए दिल्ली गेट का जो मेट्रो स्टेशन है वो सबसे नियरेस्ट है। आप वहाँ के गेट नंबर तीन से एग्जिट कीजिए, बीस तीस रुपये का रिक्शा लेके आप इस मार्केट में तिराहा बहरम खां नाम से बोल के बैठ के पहुँच सकते हो। ठीक है, तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप दिल्ली की बेस्ट मार्केट्स और बेस्ट बजट शॉप्स के बिल्कुल लेटेस्ट वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरा यानी आद्या का चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन ऑन करना ना भूलें। तो मार्केट में आपको ईद स्पेशल सूट्स के बहुत ही सारे कलेक्शन मिलने वाले हैं गाइज़। यहाँ पर एक मैं आपको दुकान दिखा देती हूँ। इस तरीके की बैक टू बैक यहाँ पे शॉप्स आपको मिलेंगी। कई लोग मुझसे डिमांड करते हैं कि ब्राइडल के शरारे गरारे कहाँ मिलेंगे, तो आप एक बार इस मार्केट में विज़िट कीजिए। यहाँ पे बहुत ही सारी शॉप्स हैं, उनमें से कहीं ना कहीं आपको अपनी जो है रिक्वायरमेंट फुलफ़िल होती दिख जाएगी। बाहर सब लोगों ने डमी में इस तरीके से डिस्प्ले किया हुआ है। यहाँ पे मैं आपको एक शॉप दिखाती हूँ जिनके पास हमेशा ही बहुत ही चीप प्राइस में फुटवेयर मिल जाता है और एक हंड्रेड रुपीज़ की सेल आपको यहाँ पर हमेशा लगी मिलेगी। ये जितना भी फुटवेयर आप देख रहे हो सब हंड्रेड रुपीज़ का है। इसमें बस आप चेक करके ले लेना, यूज़ तो बिल्कुल भी नहीं होता, सब फ्रेश है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे क्रॉकरी के भी कई आइटम्स मिल जाएँगे। तो ये मेलामाइन का बच्चों का था एटी रुपीज़ का, और इनके पास में आपको ओपल वेयर की डीवा वाली प्लेट्स भी मिल जाती है, प्लास्टिक वाला भी मिल जाएगा, हर तरीके का क्रॉकरी आइटम रहता है। और नेक्स्ट जो मैं शॉप दिखाने जा रही हूँ ये बिल्कुल जूस शॉप के बगल में है। ये जूस यहाँ पे जूस शॉप जो है काफ़ी फेमस है। तो इनके जस्ट बगल में एक भैया जी हैं जिनके पास में आपको बहुत सारा फैब्रिक और कुछ इस तरीके का एक्सपोर्ट क्वालिटी मटेरियल मिल जाता है। अगर आपको याद हो तो मैंने इनसे एक होम डेकोर का आइटम लिया था, काफ़ी बड़ा सा पीस हैंडवर्क का ऑर्गेन्जा में, जिसमें कि मैंने आपको दिखाया था, स्क्वायर शेप का था, वो मैंने इनकी शॉप से लिया था सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ का। तो यहाँ पे मैं आपको इनके पास मैं दिखा रही हूँ, ये कुशन कवर्स हैं, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी के, ओनली फोर्टी रुपीज़ में। तो इनसे आप ये ले सकते हो। इनके पास ना कभी भी कुछ भी आ जाता है। इस बार कुशन कवर से कभी रग्स मैट्स भी होते हैं बच्चों के, इनके पास में बेडिंग्स आपको मिल जाएंगी। ये जो आप देख रहे हो ये कट पीस मिल रहे थे और इस तरीके के आप टेबल वगैरह पे बिछाने के लिए ले सकते हो। ये सब एक ही कलर में थे फ़िलहाल तो इनके पास में, तो हंड्रेड रुपीज़ की दो दे रहे थे। और ये बच्चों के नीचे बिछाया जाता है उस तरीके की बेडिंग है।
वन फिफ्टी रुपीज़ की दो दे रहे थे भैया, बहुत ही सुंदर सुंदर थी सारी। और इनकी शॉप में अंदर आप जाओगे तो यहाँ पे बहुत सारे आपको कट पीसेस मिल जाएंगे, क्योंकि अब समर्स का टाइम है तो मार्केट में आपको 99.9% सब जगह कॉटन का फैब्रिक मिलेगा। इसके अलावा भी यहाँ पे फैब्रिक की कई सारी शॉप्स हैं जिनमें आपको फैंसी वाले, सीक्वेंस वाले, नेट वाले, हर तरीके के फैब्रिक मिल जाते हैं। आगे एक शॉप मैंने देखी जहाँ पर कि आपको सेल लगी मिलेगी फुटवेयर की, और जैसे जैसे ईद पास आएगी यहाँ पे यही जो फ्लैट्स वाली सैंडल्स है ना, हील्स वाली सैंडल में कन्वर्ट हो जाएंगी और भी ज़्यादा फैंसी कलेक्शन आपको देखने को मिलेगा। बट द थिंग इज़ इस मार्केट में आपको प्राइजेस बहुत ही ज़्यादा बजट फ्रेंडली मिलते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ, ये है जी एस गारमेंट्स के नाम से शॉप, और ये शॉप मैं हमेशा कवर करती ही हूँ स्पेशली बच्चों के कपड़ों के लिए। तो बाहर आप यहाँ पे देखोगे हंड्रेड रुपीज़ की फ़िक्स प्राइस सेल थी, इसमें आपको कुछ भी मिल सकता है, क्रॉप टॉप मिल जा मिल जाएंगे इस तरीके की आप देखोगे, एक्सपोर्ट क्वालिटी की टी शर्ट्स गर्ल्स और बॉयज़ सभी की रहती है। तो ये आप देखो ओरिजिनल पीस है क्रोकोडाइल का, और ये बहुत ही फ़ाइन क्वालिटी की टी शर्ट्स हैं यहाँ पे। एक छोटा सा बेबी अपनी मम्मा के साथ शॉपिंग करने के लिए आया हुआ था और वो बस मेरे कैमरे में आना चाहता था हाई बाय करके। सो नेक्स्ट इनके जो दूसरे टेबल लगे हुए थे यहाँ पे गर्ल्स और बॉयज़ दोनों की जीन्स मिल रही थी, और यहाँ पे जो बेस्ट पार्ट है वो है बच्चों के कपड़े। तो इस तरीके के बॉयज़ के आपको जॉगर्स मिल जाएंगे। अंदर आप जाओगे तो बच्चों के कपड़ों की सेल भी मिलेगी और उससे अलग और भी अच्छी बेटर क्वालिटी में आपको ऊपर बच्चों के टी शर्ट्स और शर्ट्स, छोटी बेबीज़ की फ्रॉक्स, ये सब मिल जाती हैं। तो इनकी प्राइस रेंज मैंने यहाँ पे कोट कर दिया है, इस प्राइस रेंज में आपको ये सब मटेरियल मिलेगा। नीचे वाले जो हैं एक्सपोर्ट क्वालिटी के ज़रूर हैं, लेकिन इनमें से एक आधा पीस जो है वो डिफेक्टिव भी रह सकते हैं, तो जो भी आप लेना चेक करके लेना। अब ये जो टॉप मैं दिखा रही हूँ वैसे थर्टीन फोर्टीन ईयर की बेबी का है, बट ये मुझे आ जाता, मेरा क्रॉप टॉप बन जाता, इस तरीके का था, बट मैंने नहीं लिया। ऊपर देखोगे आप नाइट सूट्स के सेट्स हैं, इनके पास में डंगरीज भी हैं, डेनिम भी बच्चों की मिल जाएंगी काफ़ी बढ़िया क्वालिटी की। तो यहाँ पर आपको ज़रूर एक बार विज़िट करना है अगर आपके घर में बच्चे हैं और आपको बहुत ही बजट फ्रेंडली शॉपिंग करनी है तो। ऊपर आप देखो गर्ल बेबी के टॉप्स और कॉटन मटेरियल की फ्रॉक्स मिल जाएंगे काफ़ी बढ़िया में। इनके पास जो साइज़ मैं बात करूँ तो 11 से 12 साल तक की गर्ल बेबी का मिलेगा, डिज़ाइनर टॉप्स, अपर्स वगैरह, और बिल्कुल जो न्यू बॉर्न बेबी होती है उस साइज़ से इनके पास में कलेक्शन शुरू हो जाता है। तो ये जो सारी फ्रॉक्स मैं दिखा रही हूँ ये कॉटन में रहने वाली है। यही चीज़ जब आप किसी फेमस ब्रांड में जाके लेते हो फ्रॉक्स का तो आपको 1500-2500 से नीचे का नहीं मिलता। ये देखिए ज़ीरो बेबी का साइज़ है ये, इतनी क्यूट यहाँ पे लेगिंग्स मिल रही हैं, तो ये सब आप परचेज़ कर सकते हो। शॉप का बोर्ड मैंने आपको दिखा दिया। एक और यहाँ पे मैं आपको शॉप दिखा रही हूँ। जब मैं पहले यहाँ पे आती थी ये वाली शॉप सबसे बेस्ट हुआ करती थी, बट अभी ये लोग कुछ यहाँ पे नया कलेक्शन ला नहीं रहे, I don't know why. अभी भी इतनी गर्मी में इन्होंने सब वूलन रखा हुआ है, बट जब सर्दियाँ थी तब इनके पास में वूलन कलेक्शन काफ़ी बढ़िया था। तो अगर आपको लगे कि आपको कुछ वूलन में परचेज़ करना है आप इस शॉप पे विज़िट कर सकते हो। इनके पास में दस परसेंट क्वालिटी अच्छा था, बाकी ओके ओके था।
नेक्स्ट मुझे रास्ते में एक यहाँ पे शॉप मिली, अभी इनकी लोकेशन मैं आपको बता दूँगी। तो इनके पास में जो पर्सेस की, क्लचेस की स्टार्टिंग हो जाती है वो हंड्रेड रुपीज़ से हो जाती है। और ऊपर आप ऐसा फ़ाइन क्वालिटी का टोट बैग देखोगे तो प्राइस मैंने कोट कर दिया एट फिफ्टी रुपीज़ का इन्होंने मुझे कोट किया। और इनके पास में भी आपको जो फेमस ब्रांड्स हैं ना उनकी कॉपीज़ मिल जाएगी। और मैक्सिमम प्राइस है इनका फिफ्टीन हंड्रेड, बाकी सब कुछ उसके अंडर ही आपको मिलेगा। इस तरीके का जो आप देख रहे हो स्लिंग बैग है, काफ़ी क्यूट सा, कॉम्पैक्ट है, स्पेशियस भी है। तो ये वाली शॉप आपको सबरवाल हॉस्पिटल के जस्ट ऑपोजिट मिलेगी। ओके, इनके जस्ट ऑपोजिट में यहाँ पे शॉप है, तो ये वाले भैया आपको मिल जाएंगे। और मार्केट में एक ही मुझे शॉप दिखती है जहाँ पे कुछ अच्छे वाला वेस्टर्न कलेक्शन देखने को मिलता है, देसी गर्ल नाम से ये शॉप है। आपको याद होगा एक कॉटन की कुर्ती बीच में चली थी बहुत ज़्यादा, जिसमें कि पैच वर्क होता था और उसमें पॉम पॉम्स लगे होते थे, सरोजनी में भी बहुत मिलती थी। वो मैंने सबसे पहले इन्हीं देसी गर्ल वाली शॉप के भैया के डमी में देखी थी और वो भी बहुत ही क्लासी पीस था। अब यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे ना अफ़ान क्रिएशन का स्टोर है, तो अफ़ान के ओरिजिनल पीसेस आपको लेने हो तो आप यहाँ से ले सकते हो। बैक टू बैक इस तरीके की बहुत सारी सूट्स की ब्रांडेड वाली शॉप्स भी मिलेंगी और नॉन ब्रांडेड भी मिलेंगी। आगे मार्केट में आपको ऐसा फैब्रिक मिल जाएगा, ये जो मैं दिखा रही हूँ ना, ये चिकनकारी फैब चिकनकारी का फैब्रिक है, नीचे चीता प्रिंट का था, कॉटन का, तो ये सब के अलग अलग प्राइस रहते हैं। और आपको मार्केट में बहुत सारे लेसेस के ऑप्शन भी मिल जाएंगे। और लेसेस के लिए मुझे पर्सनली अच्छा लगता है ग्रीन मार्केट, क्योंकि वहाँ पे एम्ब्रॉयडरी वाली मिलती है। यहाँ पे भी मैंने नहीं देखी उस तरीके की। इसके बाद ना तिराहा बैरम खां का जो चौक है वहाँ पर बर्तनों की एक और शॉप लगती है, तो इनके पास कभी भी कुछ भी आता है। जैसे ये कढ़ाई आप देख रहे हो तो स्टील की थी, आ, सही है प्राइस के प्राइस के अकॉर्डिंग सही है, वन फिफ्टी रुपीज़ में और क्या लोगे। तो इनके पास में ऐसे आपको बोल्स मिल जाएंगे, सब एक्सपोर्ट क्वालिटी का रहता है। ये देखो, ये भी आपको स्टील की मिलेगी, तेल पानी वगैरह पलटने के लिए, ओनली फोर्टी रुपीज़ की। तो इनके पास में भी जो आप लेना चेक करके ले लेना, सही सामान होता है प्राइस के अकॉर्डिंग। तिराहा बहरम खां में बिल्कुल शॉप है और सामने जो ब्लू वाला पेंट है इसके आगे वो वाली शॉप लगती है जो बर्तन लाते हैं भैया एक्सपोर्ट क्वालिटी वाले, वो मैंने आपको पार्ट वन में दिखा दिया है। मार्केट में आप देखोगे ना जगह जगह आपको कॉटन का एक से बढ़कर एक फैब्रिक मिलेगा। और जब सर्दियाँ थी तो मैंने आपको यहाँ पे फ़र वाला फैब्रिक, शनील का और वेलवेट वो सब दिखाया था। तो फ़िलहाल नेट और कॉटन बहुत ही बढ़िया पूरी मार्केट में आया हुआ है। यहाँ पे एक भैया पटरी परी शॉप लगाते हैं जिनके पास में आपको 80 से लेके सौ रुपये मीटर के हिसाब से फैब्रिक मिल जाएगा। इसमें कॉटन भी था, मिक्स भी था और रेयॉन भी था। तो आपको पहचान होनी चाहिए किस तरीके का फैब्रिक आपको लेना है। इनके जस्ट बगल में एक भैया कुर्तियों की सेल लगा रखे थे ढाई सौ की दो। और यहाँ पे नेक्स्ट जो मैं शॉप दिखा रही हूँ इनके पास में भी बहुत सारा फैब्रिक है, ऊपर भी नेट का है, नीचे कॉटन का है। नेक्स्ट यहाँ पे भैया जी एक फैब्रिक दे रहे थे सत्तर रुपये मीटर के हिसाब से। इसमें चेक्स वाला भी काफ़ी अच्छा लग रहा था। मतलब आप चाहे बच्चों का कपड़ा बनाओ, कुर्ती बनाओ, सूट बनाओ, कुछ भी बनाओ, आप यहाँ से फैब्रिक ले सकते हैं।
इसके बाद ना अभी मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग चीज़ दिखाती हूँ। एक्चुअली यहाँ पे पूरा मार्केट ही आप समझ लो एक्सपोर्ट क्वालिटी का है, लॉट का सामान यहाँ पे आता है और लॉट का वो सामान ऐसा होता है जो कभी लौट के नहीं आता है। तो बाई चांस अगर आपको यहाँ पे कुछ अच्छा दिख जाए ना तो उसको बिल्कुल भी लूज़ मत करना, ले लेना। अब यहाँ जो मैं आपको दिखा रही हूँ एकदम ए वन से भी जो प्लस की क्वालिटी होती है उस तरीके के मैट्स थे, ओनली वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का, जो ब्लैक एंड वाइट मैंने आपको दिखाया। मुझे कलर्ड पसंद है इसलिए मैंने ब्लैक एंड वाइट नहीं लिया, otherwise it was so beautiful. Next जो मैं दिखा रही हूँ ये भी रनर है, लगभग साढ़े चार फुट का लंबा, और ये भैया दे रहे थे सिर्फ और सिर्फ टू फिफ्टी रुपीज़ में। और उसमें भी ये बार्गेनिंग कर लेते अगर कोई लेने वाला बनता तो, मतलब नाना करते भी दो सौ रुपये का आपको आराम से मिल जाता। बट इस तरीके का जो सामान है ना यहाँ पे कभी भी कुछ भी आ जाता है। इनके जस्ट पास ही ये कुशन कवर्स मिल रहे थे फोर्टी रुपीज़ ईच में, और इनके भी कलर प्रिंट डिज़ाइन बहुत अच्छे हैं। एक जैसे चार पांच पीसेस नहीं थे, सब असॉर्टेड थे, तो ये आप ले सकते हो। सेम नहीं तो कुछ और मिलेगा, लेकिन मिलेगा कुछ आपको बढ़िया क्वालिटी का ही। और बाकी भी इन्होंने यहाँ पे सब फैब्रिक वगैरह रखे हुए हैं। इनके जस्ट बगल में एक और भैया ने दूसरी शॉप लगा रखी थी, वो मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ पे ये जो आप मेरे हाथ में देख रहे हो ना, ये गाइस मेड इन इंग्लैंड की कोई मैक्सी है हंड्रेड रुपीज़ की, बट इसमें डिफेक्ट था, बस ये डिफेक्ट था कि चीरिया लगा हुआ था, इस वजह से हंड्रेड की मिल रही थी। और कोई अगर उसको बस सिल ले या पैच लगा ले तो फैब्रिक वगैरह बहुत एलिगेंट था। उसका जो कलर प्रिंट डिज़ाइन है वो भी काफ़ी क्यूट था। बाकी इनके पास में सब फैब्रिक है, और वो भी यार मैं इतने फैब्रिक की पहचान रखती हूँ, उसके बावजूद इनके पास जो फैब्रिक होते हैं मैं पता ही नहीं कर पाती कि ये कॉटन में है या मसलिन में है क्या है। इसके बाद एक और मैक्सी मैं आपको दिखा रही हूँ, ये ब्लैक एंड वाइट वाली फ्लोरल, सो ये भी हंड्रेड रुपीज़ में थी। अब इसका फैब्रिक ना मुझे लिनन जैसा लग रहा था, और इस तरीके का आपको क्रेप का मिल जाएगा। मतलब बहुत इंटरेस्टिंग फैब्रिक रखते हैं ये लोग, और कभी भी कुछ भी आ जाता है, इनको भी नहीं पता होता। तो बड़ी वाली जो मैक्सीज थी वो डिफेक्टिव थी, बट ये बच्चों की मैक्सियाँ हैं और इतनी क्यूट, ये सब फ्रेश में थी इसलिए वन फिफ्टी की थी, ठीक है। इस तरीके के एक आधा पीस आपको इसमें टॉप्स वगैरह के मिल जाएंगे। यहाँ पे अभी मैं आपको ज़ारा का भी पीस दिखाती हूँ, जो कि आप ड्रेसेस के नीचे पहन सकते हो। ये देखो, it was kind of a spaghetti. तो ये ज़ारा वुमेन का ओरिजिनल पीस था, इसका प्राइस मुझे भैया ने बताया सत्तर रुपये। तो ये साइज़ था डबल एक्सएल का। और ये छोटी बेबी वाली मैक्सी है जो मैंने आपको दिखाई वन फिफ्टी रुपीज़ की। तो ये दोबारा नहीं मिलेगा, जब आप जाओगे कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ, लेकिन हमेशा यहाँ पे नई नई चीज़ें आती रहती हैं। फिर एक भैया जी ने ना यहाँ पे रियॉन का फैब्रिक सेल में लगा रखा था वन फिफ्टी रुपीज़ मीटर के हिसाब से, और रियॉन भी अच्छा वाला था, प्रिंटेड तो था ही और उसमें हैवी सीक्वेंस का काम था। आगे भैया मुझे मिले, इनके पास में बच्चों की बेडिंग मिल रही है, सॉरी not bedding but ये नेट है टू फिफ्टी रुपीज़ का, और ये काफ़ी अच्छी वाली क्वालिटी थी, ये सदर बाज़ार गांधीनगर वाली क्वालिटी नहीं थी। बच्चों के टॉवल्स थे इनके पास में। और नीचे यहाँ पे जो मैं आपको दिखा रही हूँ ये है खादी कॉटन का कुशन कवर, बहुत ज़्यादा अच्छा और मज़बूत और सुंदर और टिकाऊ फैब्रिक था इन सब का। और ये भी भैया दे रहे थे टू हंड्रेड रुपीज़ के फाइव।
तो मुझे पर्सनली अलग तरीके के कुशन कवर्स पसंद हैं you know but इनकी सबकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, प्राइस वाइज भी काफ़ी बढ़िया है। तो ये इनके पास में बच्चों का नेट था, पीछे बच्चों की इन्होंने बहुत सारी बेडिंग रखी हुई थी और ये थे कुशन कवर्स। नेक्स्ट यहाँ पे एक भैया जी की मैं शॉप दिखा देती हूँ। यार वैसे तो इनका कलेक्शन अच्छा है बट इनके प्राइजेस मुझे ओवर लगे काफ़ी ज़्यादा। मेरे जस्ट बगल में एक लड़की एक पर्स का रेट लगवा रही थी, तो भैया कुछ जो भी कोट कर रहे थे उसने बोला एट फिफ्टी लगा लो भैया, और मेरी नज़रों को ये पता था कि ये सेम चीज़ इंदरलोक वाले भैया सिक्स फिफ्टी का देते हैं। अब मैं बोलूँ तो क्या बोलूँ, <laughs> तो बस ये मैं क्या ही बोलती उस लड़की को, ख़रीद रही थी तो <clears throat> लेना चाहो ले सकते हो। अब ये जैसे भैया ने मुझे डफल बैग दिखाया ट्वेंटी वन हंड्रेड रुपीज़ का, जबकि मुझे पता है वो कॉपी है, वो ओरिजिनल नहीं है। I don't know what और वाई यहाँ पे इतनी भीड़ लगी रहती है, या तो लोगों को नॉलेज नहीं है या फिर क्या है। These are not originals, ये कॉपीज़ हैं, तो सेम वही है जो इंदरलोक वाले भैया लाते हैं, बट कलेक्शन अच्छा है, लेना चाहो तो ले सकते हो। नेक्स्ट अब मैं यहाँ पे टोपी वाले भैया की शॉप पर आ गई हूँ, उबेश नाम से जिनकी शॉप है। ये इंदरलोक में भी मैं आपको दिखाती हूँ, जहाँ पे तारिक भैया सूट लगाते हैं, सॉरी तारिक भैया दुपट्टे लगाते हैं, बिल्कुल उनके ऑपोजिट में आपको मिल जाएंगे। मन्नू भैया तारिक भैया के बिल्कुल ऑपोजिट में ये वाले भैया हैं। तो यहाँ पे भी इनके पास में वही सेल प्राइस है और कलेक्शन बहुत ज़्यादा धांसू है। अगर आप मुझसे थोड़ा टाइम पहले जुड़े हैं तो आपको पता होगा, मैं कई बार बोलती हूँ इंदरलोक में धक्का मुक्की खाने से बेटर है कि आप जो है DARYAGANJ में आके सूट्स लें, अगर आपको इसी रेंज के सूट लेने हैं तो, क्योंकि वहाँ पे कई लोग जो हैं इकट्ठा लेने के लिए आते हैं, लेकिन भैया लोग रश की वजह से ना ओपन करके दिखा पाते हैं, ना आप तसल्ली से देख पाते हो, तो मज़ा नहीं आता शॉपिंग करने में, पैसे आपने वही लगाने हैं। तो यहाँ पे भी आपको सूट्स के बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। देखोगे आप यहाँ पे तारिक भैया, मन्नू भैया सब मिल जाते हैं। तो मेरे पास काफ़ी फरमाइश आ रही थी इस तरीके के शरारे वाले सूट दिखाने की, तो मैंने भैया से ही बोल दिया दिखाने के लिए। अब ये जो बैक टू बैक दिखा रहे हैं, आप बस समझते जाना, ऊपर का चोली सूट जो भी है और नीचे का शरारा, तो सबका सेल प्राइस एक ही है। अब आप इसमें से कोई भी ले लो। और ये भैया ऑनलाइन तो नहीं देते हैं, आपको मार्केट ही विज़िट करना पड़ेगा। तो इसके लिए आपको जो है आगे मैं भैया का कार्ड शेयर कर दूंगी, आप जाना, जाने से पहले कांटेक्ट कर लेना और फिर आप परचेज़ कर लेना। तो देखो तसल्ली से भैया एक एक सूट दिखा रहे हैं खोल के, ऐसा नहीं है मुझे दिखा रहे हैं, वो सबको दिखाते हैं। तो अगर आपको ऐसे शरारे वाले सूट लेने हो, बेटर है और बेस्ट है कि आप मार्केट में विज़िट करो। ईद के माहौल की वजह से तो बहुत ही बढ़िया मार्केट में पूरा कलेक्शन आया हुआ है। मैंने दो पार्ट्स में ये वीडियो बनाए हैं मार्केट के, लेकिन मैं फिर भी कह रही हूँ कि मैंने तब भी पूरी मार्केट कवर नहीं की, इतना कलेक्शन, इतनी बड़ी मार्केट ये है। तो ये ग्रीन वाला आप देख रहे हो कितना गज़ब लग रहा है फ्लैपर्स के साथ में, और ये येलो तो कतई जहर है, अभी इसके फ्लैपर्स आने देना। एक्चुअली ये येलो और ग्रे के कंट्रास्ट में है। वो भैया को मिल नहीं रहा था तो वो दूसरा सूट दिखाने लग गए। अभी हम आपको दिखाते हैं। तो ये सब मोस्टली आपको उपाड़ा में, चिनॉन में, शिफॉन में इस तरीके के फैब्रिक में मिलेंगे। सेम प्राइस का यहाँ पे भी एक लगा हुआ है। तो ये आपका अनारकली स्टाइल का था और ये ग्रे सूट था जो अभी हमने आपको दिखाया है, ग्रे कलर के इसमें येलो के साथ में, सॉरी ग्रे कलर का इसका शरारा था। इसी तरीके का दुपट्टा आएगा। तो ये सब कलेक्शन है भैया जी के पास में। उबेश नाम से इनकी शॉप है, आप यहाँ पे विजिट कर सकते हो। इंदरलोक में भी आते हैं, तारिक भैया के जस्ट ऑपोजिट में शॉप लगाते हैं। आगे चलते चलते मैंने देखा यहाँ पे मात्र हंड्रेड रुपीज़ में फुटवेयर मिल रहे थे। इसके बाद यहाँ पे देखिए मात्र कितने कम प्राइस में आपको यहाँ पे नायरा वाला सूट मिल रहा है, वो भी कॉटन का। इसमें साथ में जो पैंट्स हैं या शरारा जो भी है वो भी कॉटन के है, दुपट्टा भी कॉटन का है। इन भैया को भी आपने इंदरलोक में देखा होगा। तो यहाँ पर इन्होंने दुकान लगा रखी थी। प्राइस वाइज बहुत ही पैसा वसूल ड्रेस है, घर में पहनो, ऑफिस में पहनो, कहीं भी पहनो। और यहाँ पर अगर आप आओ और दुर्गा स्वीट कॉर्नर से अगर आपने कुछ नहीं खाया तो फिर आपका आना बेकार है। दुर्गा स्वीट कॉर्नर में कभी ब्रेड पकौड़े होंगे, कभी छोले भटूरे होंगे, कभी समोसे होंगे, कुछ ना कुछ ज़रूर ट्राई करना। इनकी खिचड़ी कह रही हूँ, सॉरी, इनकी चटनी बहुत कमाल की होती है, तो ज़रूर ट्राई करना। और मार्केट में आपको अब मैं लेके चलती हूँ, क्योंकि ये वैसे तो परमानेंट मार्केट है, लेकिन यहाँ पे शॉप्स के आगे बहुत सारी आपको सेल लगी मिलेगी। तो कहीं आपको लॉन कॉटन वाले सूट मिल रहे होंगे, कहीं पाकिस्तानी सूट मिल रहे होंगे, कहीं चंदेरी वाले, कोई है जो हर तरीके की मिक्स वैरायटी रखता है। अब ये जो आप देख रहे हो इसमें नीचे वाले साढ़े तीन सौ के, ऊपर वाले साढ़े पाँच सौ के थे। शॉप का बोर्ड ऊपर मैं दिखा देती हूँ। यहाँ पे हर दुकान का बोर्ड नहीं होता, मैं आपको बता दूँ, आप लोग कहोगे लोकेशन नहीं दिखाई, ये नहीं दिखाया। हर दुकान का बोर्ड यहाँ पर नहीं होता, बहुत रेयर लोगों ने यहाँ पे बोर्ड लगा रखे हैं। तो अगर आप मार्केट में आते हो आपको यहाँ पे ज्वेलरी के भी काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। बट मैं पर्सनली ज्वेलरी के लिए रेकमेंड करूँगी आपको सदर बाज़ार रुई मंडी, क्योंकि वहाँ पे आपको बिल्कुल लेटेस्ट कलेक्शन देखने को मिलेगा जो मार्केट में अभी आया भी नहीं हो। वो सबसे पहले सदर बाज़ार रुई मंडी में ही आता है, चाहे वो ब्राइडल हो चाहे नॉन ब्राइडल हो। नेक्स्ट यहाँ पे मैं आपको सेल दिखा देती हूँ साढ़े सात सौ रुपये की, और इन भैया को भी आपने इंदरलोक में कई जगह देखा होगा। तो इनके पास में भी वही सारा फैब्रिक रहता है, लेकिन गर्मियों की वजह से ना इनके पास में काफ़ी बढ़िया कॉटन और चिकनकारी के फैब्रिक थे। ये जितने भी मैं दिखा रही हूँ ये कॉटन और चिकनकारी वाले फैब्रिक थे, एक से बढ़कर एक कलर डिज़ाइन। प्राइस भी मैंने कोट कर दिया है। तो अब देखो भैया आराम से बैठे हुए हैं, सूट भी सारे उन्होंने लगा रखे हैं, जो पसंद आए ओपन करा के चेक करके आप ले सकते हो बिल्कुल तसल्ली से, क्योंकि कई लोग जो है हरियाणा रोहतक से आते हैं होलसेल में बल्क में लेने के लिए इंदरलोक में, और जल्दबाजी में वो कटे पट्टे ज़्यादा ले जाते हैं। तो यहाँ पे मैंने आपको एक दूध की डेयरी दिखाई है, उसके जस्ट बगल में इन वाले भैया की शॉप थी जिनके पास कॉटन का ज़्यादा कलेक्शन था। आगे आप देखोगे यहाँ पे मात्र साढ़े छः सौ रुपये की सेल लगी हुई है। इनके पास में चंदेरी और कॉटन के ज़्यादा सूट्स थे और ऊपर इनके पास में फैंसी सूट्स थे। मतलब ऐसे सूट्स की बहुत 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 सारी शॉप्स आपको मिलेंगी। अल इबाद नाम से ये शॉप है, अंदर बच्चों के कपड़े थे, बाहर सूट्स थे। और यहाँ पे एक और मैं आपको बर्तनों की शॉप दिखाती हूँ।
इनका जो स्टील था कतई मजबूत था, बहुत बहुत बढ़िया क्वालिटी का। ये जो मेरे हाथ में आप कढ़ाई देख रहे हो ना, बस मुझे इंडक्शन बेस वाली स्टील लेना सेफ़ लगता है, पता नहीं क्यों, मैं इंडक्शन यूज़ नहीं करती, बट उसमें ज़्यादा जल्दी खाना जलता नहीं है। तो ये टू हंड्रेड रुपीज़ की थी, ऑसम क्वालिटी। और इस तरीके का आ, मिल जाएगा आपको, ये भी टू हंड्रेड रुपीज़ का था। मतलब जितना भी प्लेट प्लेट देख रहे हो ना, बहुत अच्छी मजबूत क्वालिटी में था। नॉन स्टिक के बारे में मुझे नहीं पता, नॉन स्टिक को मैं प्रेफर नहीं करती। तो ये शॉप भी अलीबाद के पास ही मिलेगी। अलीबाद नाम से यहाँ पे बच्चों के कपड़ों की भी बहुत सारी शॉप्स हैं, तो बच्चों के कपड़ों की भी शॉपिंग आप यहाँ से कर सकते हो। बार्गेनिंग करवा लेना अगर शॉप में फ़िक्स प्राइस ना हो। देन मैंने यहाँ पे एक बैंगल्स की शॉप एक्सप्लोर की, जिनके पास में कलेक्शन तो अच्छा था ही, और इनके ना शॉप में अंदर एक पोस्टर टाइप लगा हुआ था हैंड रिटन, तो उसमें लिखा था कि पंद्रह दिन में गोरे होने का पाउडर हमारे यहाँ पाया जाता है। <laughs> तो मैंने अंकल जी से पूछा, अंकल क्या है ये? तो कहते सौ रुपये में दो पैकेट मिलते हैं, उसको आपको पंद्रह दिन में मतलब चार बार आप उसे लगाओगे और निखार आ जाएगा। क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा टैन हो रखी हूँ, मतलब आज से नहीं पिछले डेढ़ साल में हद से ज़्यादा मैं टैन हो चुकी हूँ। मेरा जो कॉम्प्लेक्शन है वो पता नहीं डाउन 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 बहुत ज़्यादा डिग्रेड हो गया है। तो मैंने सोचा लेने का, बट जब मैंने उसकी पैकेजिंग देखी ना, उसमें कोई मैन्युफैक्चरिंग नहीं, क्या इंग्रेडिएंट्स हैं, कुछ नहीं, तो मैंने दिल पे पत्थर रख के वापस कर दिया। I was like मैं जैसी हूँ मैं ऐसी ठीक हूँ। <laughs> सो अगर आपके पास कोई घरेलू उपाय है या दादी नानी के नुस्खे हैं तो प्लीज़ शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि फिर से गर्मी आ गई है और मुझे कोई केमिकल सूट करता नहीं है। मैं घर में ही घोल घाल के कुछ भी यूज़ करती हूँ। I don't visit parlour and all, facial वेशियल मैं नहीं कराती, मेरी स्किन को बहुत एलर्जी हो जाती है इसलिए, ठीक है। सो अच्छा, अब मैं आपको जो शॉप दिखा रही हूँ, इनके पास में ऐसे डीवा वाली प्लेट्स मिल रही थी यार, बहुत ही बढ़िया वाली। इनके पास ना मतलब आपको अच्छी क्वालिटी वाला क्रॉकरी मिलेगा, और अगर आपको थोड़ा सस्ता वाला चाहिए, मतलब घर में लोग ज़्यादा हैं और बर्तन भी बड़े-बड़े चाहिए, तो वो आगे बने रहना, अभी दिखाती हूँ। अब ये जो आप देख रहे हो ना, देखने में बिल्कुल ये बोन चाइना लग रहा था, बट ये बेसिकली प्लास्टिक था। मुझे इसकी डिज़ाइनिंग बहुत अच्छी लगी, चाहे इसमें गमला उगा के रख लो, लेकिन काफ़ी अच्छा और सुंदर लग रहा था। तो इनकी शॉप का बोर्ड आपको मैं ऊपर दिखा देती हूँ, क्रॉकरी हाउस के नाम से है, मलिक क्रॉकरी हाउस। अगली जो मैं चूड़ी की दुकान दिखा रही हूँ, इनके पास में भी कलेक्शन बहुत अच्छा था। ये देखो आप, कलर शेड्स भी बहुत अच्छे हैं, उसके ऊपर हैवी नग का काम है, तो इनकी भी शॉप में आप विज़िट कर सकते हो। मतलब बैंगल्स की ज्वेलरी की काफ़ी शॉप्स आपको यहाँ पे मिलेंगी। नेक्स्ट यहाँ पे फिर से साढ़े सात सौ रुपये के सूटों की सेल लगी हुई है। मतलब इंदरलोक की जो डिस्पेंसरी रोड है ना, वहाँ पे ज़्यादातर जो भी शॉपकीपर आते हैं वो आते ही दरियागंज से हैं, तो इसीलिए मैं आपसे कहती हूँ। कई लोग मेरी बात को मान के यहाँ पर आके शॉपिंग भी करके गए हैं, तो काफ़ी तसल्ली से उन्होंने शॉपिंग की है, ठीक है ना। आपको ये भी नहीं सोचना कि एमसीडी वाले आ जाएंगे या सूट जल्दबाजी में देख के पैक करा लिया, ऐसा कुछ भी नहीं है, एकदम तसल्ली से शॉपिंग करना। अब यहाँ पे देखोगे आप, बहुत ही सुंदर इस तरीके के फ्रेम्स वाले मिरर मिल रहे थे। इन सब का जो फ्रेम है ये प्लास्टिक में ही था, चाहे आपने गोल्डन वाला देखा चाहे ब्राउन वाला।
हेयर कॉम्स मिल जाएंगे, छोटे छोटे पर्स मिल जाएंगे, ईयरबड्स मिल जाएंगे। तो ये वाले अंकल जी ये सब सेल कर रहे थे। नेक्स्ट अब मैं जो शॉप दिखा रही हूँ, इनके पास आपको देखने में तो सब कुछ बहुत ही सुंदर लग रहा था, बट ये सब कुछ प्लास्टिक का था। लेकिन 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 अगर आप कुछ भी, मतलब मैं कहती हूँ घर में सब्जी भी रखनी हो तो इस तरीके का इतना बड़ा बड़ा साइज़ का बोल ले सकते हो। स्टार्टिंग इनके पास में बड़े वाले बॉल्स की एट्टी रुपीज़ से हो जाती है। तो ये हम आपको कंपेयर करके दिखा रहे हैं, एक एट्टी वाला है, एक हंड्रेड रुपीज़ वाला है, and they were so big, मतलब काफ़ी ज़्यादा बड़े थे। इसमें अगर आपको कुछ ऐसे मैरिनेट करके रखना है या कुछ ऐसा कर सकते हो। ये प्लेट भी जो देख रहे हो प्लास्टिक की थी, बट इसका जो थाली वाला लुक है ना, मुझे काफ़ी अच्छा लगा। भैया उठा उठा के फेंक रहे थे, प्लास्टिक था फिर भी नहीं टूट रहा था। आगे क्रॉकरी वाले कप्स थे, सेरामिक वाले, ठीक है। इनकी शॉप जो है मैं आपको यहाँ पे दिखा देती हूँ, रिलायंस मेडिकेयर नाम से शॉप है, उसके जस्ट बगल में थी। एज I said, यहाँ पे हर दुकान का बोर्ड या शॉप नंबर नहीं होता। जब बोर्ड ही नहीं लगा हुआ तो शॉप नंबर भी कहाँ से ढूंढोगे, है ना। इसलिए मैं आपको बस आसपास की लोकेशन दिखा रही हूँ। नेक्स्ट एक मैंने शॉप देखी, यहाँ पे इस तरीके के बोल्स का सेट मिल रहा था सिक्स फिफ्टी रुपीज़ के तीन। इनकी मुझे कलर प्रिंट डिज़ाइन काफ़ी अच्छे लगे, बट प्राइजेस कंपेरेटिवली इनके थोड़े से हाई थे। मैंने है ना यहाँ पे एक जो बिल्कुल बेसिक साइज़ होता है ना ट्रे का, जिसमें एक ग्लास रख के हम किसी मेहमान को पानी देने जाते हैं, तो वो एक ट्रे पसंद की थी। कोई ऐसी बहुत अच्छी क्वालिटी भी नहीं थी, प्रिंट थोड़ा सा ठीक मुझे लगा, तो that he quoted for one twenty rupees. तो भाई मैंने तो नहीं ली, मैंने सदर बाज़ार से क्रॉकरी मार्केट से तीस रुपये की उतनी ही साइज़ की एक प्यारी सी क्यूट सी प्लेट ले ली थी, बल्कि ट्रे सॉरी। तो इनके पास में ना लेकिन आपको जो डिनर सेट्स हैं ये सब काफ़ी अच्छे वाले मिल जाएंगे, क्वालिटी आइटम है नो डाउट। तो सामने जो आप देख रहे हो सिक्स सिक्सटी फाइव पीसेस का पूरा सेट रहने वाला है, वाइट और रॉयल ब्लू कलर में। डिज़ाइन बहुत ही ज़्यादा रॉयल है और ऊपर आप देखोगे तो इसी मटेरियल में ये सारे प्लेट्स लगे हुए हैं और इनके भी फर्दर पूरे जो है डिनर सेट्स हैं। और ये देखो, मतलब किसके घर में है पहले कमेंट करके बताओ यार, कितना ही क्यूट है ये। ये पूरा मार्बल में है, can you believe. और अगर कोई यूज़ करता है तो प्लीज़ मुझे बताना कि क्या ये इतना इजी है यूज़ करना। मार्बल का बेलन, मैं लकड़ी वाला तो यूज़ करती हूँ, मार्बल का मैंने कभी यूज़ नहीं किया। सो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पे इनकी लोकेशन मैंने आपको थोड़ी सी दिखा दी है, इनके पास आपको ये सब मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं तो मार्केट में जगह जगह आपको प्लास्टिक का सामान मिल जाएगा। और ये मार्केट ना डेली ही ऐसा लगता है, ऐसा नहीं है कि कोई स्पेशल डे है, डेली ही इस तरीके की शॉप्स, इतनी ही रौनक, इतनी भीड़ भाड़ आपको यहाँ पे मिलेगी। फिर मैं एक शॉप आपको दिखा रही हूँ जहाँ पे कि एक्सपोर्ट क्वालिटी के ही रग्स और मैट्स मिल रहे थे और एक्सपोर्ट क्वालिटी का ही बहुत उत्तम क्वालिटी का होम डेकोर मैं पार्ट वन में दिखा चुकी हूँ। अगर आपने नहीं देखा है ना तो फिर आपको दिल्ली में रहने का हक नहीं है सच में। मतलब इतनी प्यारी प्यारी चीज़ें मैंने आपको इतने ज़्यादा कम रेट में दिखाई हैं जिसकी कोई जिसकी कोई कंपैरिजन नहीं है। तो यार उसको ज़रूर ज़रूर देखना, पागल हो जाओगे। मतलब बंजारा मार्केट भी मैंने विज़िट किया और दरियागंज भी विज़िट किया, प्राइजेस में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। तो प्लीज़ उस वीडियो को ज़रूर देखना जो दरियागंज का पार्ट वन मैंने बनाया है होम डेकोर के लिए स्पेशली। इन भैया के पास में ऐसे रग्स और मैट्स मिल रहे हैं जो कि लगभग नौ फुट का था। ये जो क्रीम वाला आप देख रहे हो साढ़े नौ सौ का, इसके बगल वाला साढ़े आठ सौ का, और ये प्राइस कोट करने वाले होते हैं, इसमें भी ये कुछ ना कुछ बार्गेनिंग कर लेते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे एक मैं शॉप दिखा रही हूँ, ऐसे खुल्लम खुल्ला यहाँ पे हर तरीके के कपड़े थे, western, Indo western, night suits, कुछ भी आप यहाँ से ले सकते हो। वेस्टर्न के यहाँ पे वैसे ज़्यादा ऑप्शन नहीं है, सूट्स के लिए मार्केट परफेक्ट है, चाहे आपको पाकिस्तानी चाहिए हो या फिर कॉटन चाहिए हो। तो नेक्स्ट जो मैं शॉप आपको दिखा रही हूँ, इनके पास में भी बाहर सब था साढ़े सात सौ रुपये की रेंज में, यहाँ पे जितना भी आप देख रहे हो। और जैसे जैसे समर्स आएंगे ना, यहाँ पे आपको प्योर कॉटन वाले सूट्स भी मिलेंगे, साढ़े पाँच सौ की सेल, साढ़े चार सौ, साढ़े तीन सौ के बहुत ऑप्शन आएंगे। अभी आप बने रहो बस। और जिन्होंने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया ज़रूर कर लीजिएगा। अब यहाँ पे देखो आप दूसरा वाला जो भैया का ये पूरा सेल है, ये साढ़े पाँच सौ वाला है। तो इसमें ये सब कॉटन के सूट्स थे, दुपट्टे, उनकी सलवार, सूट, सब कुछ कॉटन का था। कलर प्रिंट भी काफ़ी खूबसूरत थे। तो नेक्स्ट जो मैं सेल दिखा रही हूँ यहाँ पे, ये है साढ़े छः सौ रुपये की। अब सूट इतने सारे हैं, मैं कितने खोल के दिखाऊँ। और ये हमारे दानिश भाई हैं, इनको तो I think इंदरलोक में आने वाले सभी लोग पहचानते हैं। तो ये जिस शॉप पर बैठे हुए थे यहाँ पे साढ़े छः सौ रुपये की सेल थी। फिर मैं कह रही हूँ यहाँ पे दुकानों का बोर्ड ही नहीं होता। आप मुझे कभी कमेंट में कहोगे आपने एड्रेस नहीं दिया, फ़ोन नंबर नहीं दिया, हम ऑनलाइन कैसे मंगाएं। भाई यहाँ पे दुकानों का बोर्ड ही नहीं होता, आप मार्केट को विज़िट करो और फिर परचेज़ करो, ठीक है। क्योंकि लॉट के सूट्स हैं, ऊपर से ऊपर से देखने में तो सारे सुंदर लग रहे हैं, हो सकता है अंदर किसी में कोई डिफ़ॉल्ट हो, कुछ जो है कटा फटा हो, तो इसलिए ठीक है। अभी जो नेक्स्ट आपको शॉप में दिखा रही हूँ, यहाँ पे ये वाले भैया जो हैं टोपी वाले, ये अलग हैं, जो जन्नत कलेक्शन के बिल्कुल आगे बैठते हैं। याद है आपको जन्नत कलेक्शन के बिल्कुल आगे जहाँ पे क्लोविया वाले भैया लॉन्जरी की शॉप लगाते हैं, उनके बिल्कुल पास में ही ये वाले भैया शॉप लगाते हैं। तो इनके पास में दो तीन तरीके के अलग अलग सेल लगी हुई थी, एक अलग थी और ये सेवन फिफ्टी रुपीज़ वाली थी। इनकी भी शॉप इंदरलोक में काफ़ी जल्दी लग जाती है, तो अगर आपको लेना है तो इंदरलोक आओ, टाइम नहीं है, छुट्टी नहीं लगा सकते तो DARYAGANJ MARKET आओ। तो यहाँ पे आपको जो सस्ती वाली रेंज है वो भी मिलेगी और इनकी शॉप पे हैवी वाली रेंज है वो भी मिल जाएगी। तो मैं शरारे वाले पूछ रही थी पर फ़िलहाल उनके पास ख़त्म थे। इस तरीके का आपको मिल जाएगा, बाटिक प्रिंट में है, बहुत सुंदर ऑर्गेन्जा के सूट के साथ में। तो तालिब क्लोथ हाउस के नाम से इनकी शॉप रहने वाली है, यहाँ पे आप विजिट कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि ये लोग थर्सडे को इंदरलोक आ जाते हैं तो थर्सडे को यहाँ पे बंद रहता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप थर्सडे को भी यहाँ पे विजिट कर सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पे ना मैं बीच वाली लाइन आपको दिखा रही थी, ये ऑर्गेन्जा फैब्रिक पे चिकनकारी की कुर्ती है। यार स्क्रीनशॉट लेके देख लेना प्लीज़।
ठीक है, अभी मैं आपको शॉप में क्योंकि कुछ और बेहतरीन दिखाने जा रही हूँ तो ये लुधियाना वूलन सेल नाम से शॉप है परमानेंट। इनके पास में आपको चिकनकारी बहुत सुंदर सुंदर मिल जाएगा। और ये पूरा सेट है जो आप देख रहे हो, इसमें ग्रीन भी जो है ना ये शेडेड है, नीचे लाइट ऊपर डार्क, इस तरीके का शेडेड है। पूरा थ्री पीस सेट है, प्राइस ऑलरेडी कोटेड है। और जहाँ तक मुझे पता है इनके फिक्स प्राइस शॉप है। इनके पास में मैं आपको दिखाती हूँ अभी मोडाल फैब्रिक की चिकनकारी कुर्ती, जो कि वैसे लाजपत नगर वगैरह में आप जाओगे तो काफ़ी एक्सपेंसिव मिलती है, बट यहाँ पे मोडाल में भी ना आपको अलग अलग क्वालिटी मिलेगी। फर्स्ट मैंने आपको दिखा दी, ये दूसरी क्वालिटी है मोडाल फैब्रिक में ही, और इससे भी सुपर फाइन क्वालिटी ये वाली आएगी। आपको शायद कपड़ा देखने में ही फ़र्क पता चल जाए, मुझे तो फील करने में डेफिनेटली पता चल गया था। तो जिस तरीके का भी आपका बजट है आप परचेज़ कर सकते हो, और अगर आप चाहो तो मोडाल के ऊपर जो ये सब सेट हैं ये भी तीन पीस परचेज़ कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे नेक्स्ट जो मैं दिखा रही हूँ ये टॉप क्वालिटी वाला था स्काई ब्लू। और अभी देखो मेरी मेरे वीडियो की सबसे शो स्टॉपर चीज़ यार, अब ये तो समर में पहनना बनता है। इसका जो फैब्रिक है वो विस्कॉस जॉर्जेट है, और ये है इस पर बहुत ज़्यादा महीन हैवी वाली कश्मीरी एम्ब्रॉयडरी, और ये इतनी खूबसूरत थी मैं क्या बताऊँ। बट पता है प्रॉब्लम बस ये है कि फिफ्टी साइज़ में है, मतलब प्रॉब्लम तो हम लोगों के लिए है, ये फिफ्टी साइज़ में ही आई है। और सामने आप देखोगे जो ये ऑफ वाइट कलर का लगा हुआ है, ये इसका पूरा सेट है। चाहो तो आप सिंगल कुर्ती ले लो, चाहो तो आप पूरा सेट ले लो। भैया ने बोला ऑनलाइन भी दे देंगे, तो जाओ अब आप इनको डिस्टर्ब करो। फ़ोन नंबर्स मैंने आपको दिखा दिए हैं, ठीक है। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि वो रिस्पॉन्स कर भी रहे हैं या नहीं। वैसे तो उन्होंने बोल दिया है कि हम ऑनलाइन दे देंगे। तो ये इनकी शॉप का आउटर लुक है। और अभी जैसे जैसे गर्मी आएंगी चिकनकारी का बहुत बढ़िया वाला कलेक्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो ये सब उन्हीं की शॉप का कलेक्शन है, three piece set, single kurti, सब कुछ आपको इनके पास में मिल जाएगा। ओके, सो बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉप की तरफ में। इस शॉप पर जब मैं पहुंची ना तो दुकानदार में और कस्टमर में ऑलरेडी कुछ भिड़ंत हो रही थी, कुछ तू तू मैं मैं हो रही थी। <laughs> तो मैंने ना रेट पूछने की गलती नहीं की। बस स्टार्टिंग में जो काफ्तान लगा था ब्लैक एंड वाइट वो काफ़ी अच्छा था। अंदर इनके पास में कुर्तियाँ थी और वन पीस ड्रेसेस वगैरह थी, तो वो आप देख लेना। और वैसे अगर आपको ये सब चाहिए ऑनलाइन तो पार्ट वन में मैंने आपको धासु कुर्ती वाले भैया की शॉप दिखाई है, नहीं देखी तो ज़रूर देख लो। वहाँ से आप घर बैठे पूरे इंडिया क्या पूरे वर्ल्ड में परचेजिंग कर सकते हो, शिपिंग चार्जेस बस एक्स्ट्रा रहेंगे। सो नेक्स्ट जो शॉप मैं आपको दिखा रही हूँ यहाँ पे मात्र डेढ़ सौ रुपये में इतने बढ़िया क्वालिटी के कुशन कवर्स मिल रहे थे, जो आप ऑनलाइन में तीन सौ साढ़े तीन सौ के खरीदते हो वो यहाँ पे मिल रहे थे सिर्फ और सिर्फ डेढ़ सौ रुपये में जिप वाले। और आपको उनके पास में रग्स, मैट्स, रनर्स सब कुछ मिल जाएंगे। यहाँ पे ये बाथरूम मैट मिल रहा था, मुझे नहीं पता इसका क्या मटेरियल था, पर बहुत सॉफ्ट था, बहुत बहुत, मतलब इसको पैर को पैरों के नीचे रखो ना तो आपको पैर हटाने का मन नहीं करेगा। और नीचे से ये पता नहीं क्यों ऐसे डोसे जैसा लग रहा था, जब हम डोसे को पका लेते हैं एक साइड से तो हो जाता है ना छेद छेद वाला, वैसा लग रहा था। तो मैंने इनसे क्वेश्चंस परचेज़ किए, can you believe कितने के, तीन सौ के पाँच कुशन, वो भी सिक्सटीन बाई सिक्सटीन साइज़ के। यस, सो बाकी जो भी मैंने परचेज़ किया था यहाँ से बहुत जल्दी आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी। और आपसे फिर रिक्वेस्ट कर रही हूँ, जिन्होंने भी पार्ट वन नहीं देखा था इस मार्केट का, ज़रूर देख लीजिएगा। अब आपसे मुलाकात होगी कल।